Hi guys welcome back to today's video तो आप देख रहे हैं Sovik's vlog so PR series के इस तीसरे एपिसोड में आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप स्किल असेसमेंट करवाना चाहते हैं तो उसके लिए जो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है करियर एपिसोड्स लिखना। तो ये जो करियर एपिसोड्स है वो किस तरह से लिखे जाते हैं और जब आप ये करियर एपिसोड लिखते हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कितना बड़ा आपका करियर एपिसोड होना चाहिए। तो इस तरह की छोटी छोटी सी बहुत सारी बातें होती हैं एक्चुअली और ये करियर एपिसोड जो है ना एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। एक्चुअली कह लीजिए कि यही एक वो मेन चीज़ है जिसके बेसिस पर आपका जो स्किल असेसमेंट है वो कंप्लीट होता है। तो ये एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, इसीलिए इसके लिए एक सेपरेट वीडियो हमें बनानी थी। तो जैसा कि जब हम लोगों ने अपना स्किल असेसमेंट करवाया था तो विक्रांत ने <laughs> लिखा था करियर एपिसोड, तो इसीलिए आज विक्रांत इस वीडियो में हैं और ये बताएँगे आपको कि किस तरह से इन्होंने अपना करियर असेसमेंट लिखा था। और ऐसा नहीं है कि हमने जब वन टाइम लिखा था तो कंप्लीट हो गया था और हमारा असेसमेंट का प्रोसेस हो गया था। हमें भी टाइम टू टाइम जो है केस ऑफिसर के थ्रू मेल आए थे, आई थिंक दो बार, हाँ दो बार एक्चुअली हमें आ, उनका ईमेल आया था।
दो
कुछ जो भी उन्हें फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहिए थी या जो भी करेक्शन उन्हें उस करियर एपिसोड में चाहिए थे उसके लिए उन्होंने मेल किया था। तो वो सारी डिटेल में सारी बातें आपको बताएँगे विक्रांत, और देखते रहिए इस वीडियो को ध्यान से ताकि आप जब अपना करियर एपिसोड लिखें तो अच्छे से लिखें, ध्यान से लिखें और सारी बातों का टेक केयर करें।
बैकग्राउंड के लिए मैंने मास्टर्स की है बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में जर्मनी से, और हम CDR या करियर एपिसोड की बात कर रहे हैं बिकॉज हम अपनी डिग्री असेसमेंट करा रहे हैं इंजीनियरिंग Australia से। बाकी अगर आपके पास कोई और डिग्री है उसके पाथवे डिफरेंट होते हैं, लेकिन अगर हम इंजीनियरिंग Australia के इंजीनियरिंग Australia आपको ऑप्शन देता है कि आप अपना डिग्री असेसमेंट करा सकते हैं, या अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो आप करा सकते हैं, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस नहीं भी है तो उस केस में आपको कॉम्पिटेंसी डेमोन्स्ट्रेशन रिपोर्ट और जो कि CDR होता है उसके थ्रू आप करा सकते हैं, जिसमें आपको तीन करियर एपिसोड्स लिखने होते हैं। और जो करियर एपिसोड लिखने होते हैं ना, वो एक्चुअली में होते क्या है कि वो आपके प्रोजेक्ट एक्सपीरियंस होते हैं जो आपने through out your career gain किए होते हैं। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आप करियर एपिसोड में कोई भी रैंडमली प्रोजेक्ट उठाकर लिख लिख के दे दोगे तो एक्सेप्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। वो हो...
मतलब एक्चुअली जो भी आपका मेन प्रोजेक्ट है और जिसमें आपने अच्छे से काम किया है ना, तो वो आपको इसमें ठीक से एक्सप्लेन करना होता है, बताना होता है।
हाँ, क्योंकि करियर एपिसोड में एक्चुअली में होता है क्या ना कि जैसे आपने बैचलर्स की है, मास्टर्स की है या कहीं इंटर्नशिप की है, आपका बैक वो कम्प्लीटली बैकग्राउंड पे डिपेंड करता है। अगर इंडस्ट्री ओरिएंटेड है तो उस केसेस में जो प्रोजेक्ट होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। तो मतलब मोर और लेस ये होता है कि आपको तीन अपने मेन प्रोजेक्ट्स होते हैं, उसके थ्रू आपको डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ता है कि यू आर स्किल इनफ, कि आप एक स्किल्ड इंजीनियर हैं और उसके बेसिस पे इंजीनियरिंग Australia आपकी डिग्री असेसमेंट करे।
करियर एपिसोड लिखने के लिए एक ऑलरेडी बुकलेट है, एमएसए बुकलेट, इसके बारे में मैंने अपने लास्ट वीडियो में भी बताया था। तो इस बुकलेट में जो है ना थोड़ा सा पॉइंट्स मेंशन है कि आपको किन किन पॉइंट्स के थ्रू जो है अपने करियर एपिसोड को एलेबोरेट करना है, एक्सप्लेन करना है, क्या उसकी वर्ड लिमिट होती है। तो एमएसए बुकलेट के अंदर लिखा हुआ है कि जो करियर एपिसोड की वर्ड लिमिट है, यानी कि तीन एपिसोड्स आपको लिखने पड़ते हैं और पर एपिसोड जो वर्ड लिमिट है वो थाउज़ेंड से लेकर के फाइव हंड्रेड वर्ड्स है।
Thousand two thousand five hundred तक है।
तो हर एपिसोड आप मतलब पच्चीस सौ वर्ड तक का मैक्सिमम लिख सकते हैं, इससे ज़्यादा का आप नहीं लिख सकते हैं।
जब आप करियर एपिसोड लिख रहे होते हैं, जब जैसे जब मैं करियर एपिसोड लिख रहा था तो मैंने स्टार्ट किया था कि एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन में था कि मैं किस ड्यूरेशन में मैंने ये प्रोजेक्ट किया है, कौन से इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से किया है, मेरी कौन सी मास्टर डिग्री, कौन से को मतलब मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री के टाइम पर किया है, प्रोजेक्ट टाइटल, और उसके बाद मैंने एक छोटी सी समरी लिखी थी लाइक कि I successfully completed my masters in biomedical engineering and during that time I have done this project title जो कि मेरे करियर एपिसोड का था। एंड then उसके बाद आ जाता है आपका बैकग्राउंड। बैकग्राउंड में एक्चुअली आपको प्रोजेक्ट के बारे में पूरा आपको इंट्रोडक्शन देना होता है कि बेसिक्स की कोई भी आपका प्रोजेक्ट है X Y Z. And then जब आप पूरा का पूरा उसे बैकग्राउंड प्रोजेक्ट के बारे में बता देते हो तो उसके बाद मैंने एक्चुअली क्या किया था, उसमें मैंने एक अलग से पैराग्राफ में हाईलाइट किया था my duties and responsibility during the project, जो कि आपको डेमोन्स्ट्रेट करनी पड़ती है काइंड ऑफ कि आपकी कौन कौन सी इंजीनियरिंग स्किल्स हैं और कौन कौन से इंजीनियरिंग मेथड्स हैं जो आपने यूज़ किए थे <clears throat> प्रोजेक्ट के टाइम पे। उसके बाद आपका आता है engineering activity. Engineering activity mostly क्या होती है कि आपको उसमें लिखना होता है आपका मेथड्स और results. And then last part is summary. Summary के में आपको पूरा का पूरा प्रोजेक्ट समराइज करना पड़ता है। प्लस उसके बाद आपको मतलब जब मैं लिख रहा था तो मैंने ये लिखा था कि ओके मैंने जब मैंने पूरे प्रोजेक्ट के अंदर मैंने ये चीज़ सीखी और ये सारी इंजीनियरिंग स्किल्स थी जो मैंने गेन की, और मेरे प्रोजेक्ट्स मेरे जितने भी करियर एपिसोड्स थे फॉर्चुनेटली मेरे पास सब में पब्लिकेशंस थी जो कि काइंड ऑफ एक वेटेज प्रोवाइड करती है कि आपने ऑथेंटिकली प्रोजेक्ट किया है और उसके अच्छे रिसर्च आउटपुट्स हैं जो कि एक अच्छी रिसर्च पब्लिकेशन जर्नल में पब्लिश्ड हैं। उसके साथ साथ मैंने क्या किया था कि मेरे एक्चुअली मेरे प्रोजेक्ट्स इंजीनियरिंग बेस में प्रोग्रामिंग बेस थे, तो मेरे जितने भी कोड्स थे वो सारे के सारे मैंने गिटहब पे डाले हुए थे, तो उसका भी मैंने लिंक दिया था टू मेक श्योर कि जो भी मेरी डिग्री असेसमेंट कर रहा है उसे उसको एक्चुअली पता लगना चाहिए कि सारी की सारी इंजीनियरिंग एक्टिविटी मैंने अपने आप की है। और मतलब ये एक ओवरऑल मतलब एक ओवरव्यू है करियर एपिसोड का। और इसके साथ एक्चुअली में क्या होता है ना कि करियर समरी भी होती है। फॉर एग्जांपल आप प्रोफेशनल इंजीनियरिंग के लिए कर रहे हो, मैंने प्रोफेशनल इंजीनियरिंग के लिए डिग्री असेसमेंट कराई थी, तीन करियर एपिसोड लिखे थे, तो तीन करियर एपिसोड के साथ एक और डॉक्यूमेंट होता है कि आपकी समरी होती है।
और उस समरी का एक्चुअली मैंने ना उस फॉर्म का मैंने स्क्रीनशॉट किया है, जिसका मैं वीडियो अभी प्ले करके मैं आपको बताता हूँ।
तो जैसे कि मैं बता रहा था ना, करियर एपिसोड लिखने के साथ साथ करियर समरी भी होती है। जो फॉर्म है वो आपको इंजीनियरिंग Australia की साइट से मिल जाएगा। जैसे कि ये पीडीएफ है, आप देख रहे हैं ना, तो इस पीडीएफ में अगर आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो फिर वहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाएगी कि आप किस पर अपना असेसमेंट करा रहे हैं। प्रोफेशनल इंजीनियर है, इंजीनियर टेक्नोलॉजिस्ट है या कोई भी है। जैसे मैंने प्रोफेशनल इंजीनियरिंग पे किया है तो मैंने उस पर क्लिक किया एंड then उसके बाद इसकी समरी स्टेटमेंट खुल गई। और जो समरी स्टेटमेंट होती है इटसेल्फ एक फॉर्म होता है, और फॉर्म में क्या है कि जो एक्सट्रीम लेफ्ट हैंड साइड वाला कॉलम है वहाँ पे उनकी एक कैटेगरी स्टेटमेंट है जो कि आपको डेमोन्स्ट्रेट करनी पड़ती है आपके करियर एपिसोड में। फॉर एग्जांपल जो लेफ्ट वाला कॉलम है, लेफ्ट वाले कॉलम्स में उनकी सारी की सारी क्वेश्चंस टाइप्स दिए होते हैं जो कि उन्होंने मेंशन किए होते हैं, जो कि डेमोन्स्ट्रेट करें आपकी इंजीनियरिंग एक्टिविटी। सेंटर वाले कॉलम में आप अपना उसके बारे में ब्रीफ करें कि भाई मैंने ये ये किया है, और जो राइट साइड वाला कॉलम है उसमें आपको मेंशन करना पड़ेगा कि आपने ये वाला पार्ट कहाँ पे किया है आपके करियर एपिसोड में। जब आप अपना करियर एपिसोड लिखते हैं ना, तो करियर एपिसोड में आप ऐसे लिखते हो कि पैराग्राफ वन है, करियर एपिसोड वन आपकी हेडलाइन। फॉर एग्जांपल अगर आप करियर एपिसोड वन बैकग्राउंड हो गया तो वो 1.1 हो गया और उसके अंदर आपकी ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी 1.2 हो गई, या आप बुलेट पॉइंट्स बना देते हैं। तो जो एक जो राइट साइड वाला कॉलम है उसमें एक्चुअली आपको मेंशन करना पड़ता है कि करियर एपिसोड के कौन से पैराग्राफ में आप ये वाली अपनी इंजीनियरिंग एबिलिटी ना डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं।
तो जब आप इंजीनियरिंग Australia की वेबसाइट से एप्लीकेशन करते हैं तो ऑनलाइन बहुत इजी प्रोसेस है, आप सीधा लॉगिन करो और अपनी एप्लीकेशन का प्रोसेस स्टार्ट करो। बट स्टिल अगर आप लोगों को लगता है कि कोई डाउट you know होता है जब हम लोग एप्लीकेशन करते हैं एक्चुअली, तो इंजीनियरिंग Australia ने एक पूरी यूज़र गाइड जो है वो दे रखी है, तो वो वीडियो भी हम अभी शेयर करेंगे, तो आप उस पर सारे स्टेप्स चेक कर सकते हो। उसमें एक्चुअली उन्होंने सब कुछ बताया हुआ है कि किस तरह से आपको लॉगिन करना है, कैसे एप्लीकेशन करनी है, कैसे डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, हर स्टेप को बहुत क्लियरली और अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है।
इंजीनियरिंग Australia की एक यूज़र गाइड मतलब यूज़र गाइड भी है जिसमें उन्होंने पूरे के पूरे स्टेप्स मेंशन किए हुए हैं कि आप कैसे रजिस्टर कर सकते हैं अपना, मतलब अकाउंट बना सकते हैं। अकाउंट बनाने के बाद अपना प्रोफाइल कैसे, प्रोफाइल की डिटेल्स अपडेट करें, कैसे एप्लीकेशन बिगिन करें, अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें And then wait for outcome. और इस गाइड में एक्चुअल में उन्होंने ये भी मेंशन किया हुआ है, जैसे हमने पहले मेंशन किया था कि हमसे जो हमारा असेसर था उसने कुछ कुछ डिटेल्स मांगी थी और दो टाइम हमें रिप्लाई किया था। तो जो ये यूज़र गाइड है उसमें वो भी मेंशन किया है कि अगर उन्हें एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो आपको मेल आता है और आप कैसे वो कैसे वो इन्फॉर्मेशन कहाँ पर अपडेट कर सकते हैं।
जब आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हो तो करियर एपिसोड के साथ और ये समरी फॉर्म के साथ आपको एक और डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ता है, जिसमें आपको मेंशन करना पड़ता है कि आपकी कंटिन्यूसली करियर ग्रोथ क्या है। वो एक्चुअली में आपको कुछ नहीं करना होता, सिर्फ आपको स्टेप्स मेंशन करने होते हैं कि आपने इस ईयर में बैचलर्स की, बैचलर्स ख़त्म करने के बाद आपने कंटिन्यूसली मास्टर्स शुरू कर दी, मास्टर्स ख़त्म करने के बाद अगर आप इंटर्नशिप कर रहे हो या जॉब कर रहे हो, वो जस्ट टू डेमोन्स्ट्रेट कि आपका जो कंटिन्यूसली करियर है वो इवॉल्व कर रहा है, ग्रोथ कर रहा है। तो एक ये डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट भी होती है जो कि आपको पोर्टल पे अपडेट करनी होती है।
करियर एपिसोड लिखने के लिए टेक्निकल इन्फॉर्मेशन तो आप लोग अपनी देते ही हैं एक्चुअली, लेकिन एक और चीज़ होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो है प्लेजरिज्म। तो इसका क्या है ना, बहुत ध्यान रखना चाहिए बिकॉज आप you know ये नहीं कर सकते कि आपने कहीं से कॉपी किया और पेस्ट कर दिया, क्योंकि जो स्किल असेसमेंट अथॉरिटीज़ होती है ना, उनके पास अच्छे खासे सॉफ्टवेयर होते हैं, तो वो चीज़ें नहीं करनी चाहिए बिकॉज ये बहुत से लोग फेस करते हैं एक्चुअली कि जब उन्हें केस ऑफिसर से कमेंट मिलता है तो उसमें लिखा होता है कि प्लेजरिज्म की वजह से उनका स्किल असेसमेंट नहीं हुआ या कोई और फर्दर इश्यूज। तो एक्चुअली ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए अगर आप you know किसी का कंटेंट आप देख रहे हैं, मतलब कि आपको कैसे लिखना है इस चीज़ के लिए, तो उसे आप मॉडिफाई करो अपनी लैंग्वेज में। कॉपी पेस्ट कभी नहीं करना, बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि अदरवाइज you know आपको प्रॉब्लम हो सकती है और आपका जो स्किल असेसमेंट है वो कैंसिल हो सकता है, रिजेक्ट हो सकता है। So that's all for today's video guys. I hope आपको um, थोड़ा आइडिया लग गया होगा कि अगर आप करियर एपिसोड लिखना चाहते हैं तो कैसे कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप बढ़ना है, क्या क्या चीज़ें आपको इंक्लूड करनी है और किन किन बातों का ध्यान रखना है। अगर आपके कोई और फर्दर डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे लिखकर पूछ सकते हैं। और जो भी PR Series से रिलेटेड दूसरी वीडियोस हैं या और भी Australia से रिलेटेड इंफॉर्मेशनल वीडियोस हैं, उन सब का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप वो भी देख सकते हैं। Thanks for watching, bye bye.